नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। उत्तर प्रदेश में नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की तैयारियां तेज होती हुई नजर आ रही हैं। सभी राजनीतिक पार्टियां सियासी मैदान में उतर चुकी हैं। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी, समाजवादी पार्टी, आजाद समाज पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और तमाम अन्य राजनीतिक पार्टियां सियासी मैदान में वोट बैंक को साधने के लिए प्रचार प्रसार करती हुई देखी जा रही हैं। शुक्रवार को मीरापुर, गाजियाबाद और कुंदरकी विधानसभा में योगी आदित्यनाथ ने रैलियां की। CM yogi जब इन जगहों पर पहुंचे तो लोगों को साधने के लिए उन्होंने समाजवादी पार्टी को घेरना शुरू कर दिया। और ऐसे में उपचुनाव की जो अचानक से तारीख बढ़ी है, यानी कि तेरह नवंबर को होने वाला उपचुनाव जो बीस नवंबर को कराया गया है, उसको कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के ऊपर उसका ठीकरा फोड़ते हुए योगी आदित्यनाथ नजर आए और ये कहते हुए नजर आए कि समाजवादी पार्टी की वजह से ही उपचुनाव की तारीख को आगे बढ़ाना पड़ा है। और ऐसे में जिस तरह से उत्तर प्रदेश की सियासत गर्माती हुई नजर आ रही है, तो समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है। साथ ही योगी आदित्यनाथ akhilesh yadav और समाजवादी पार्टी को घेरते हुए ये तक कहते हुए नजर आए कि समाजवादी पार्टी युवा और महिला विरोधी पार्टी है। अब ऐसे में इस मामले को लेकर किस तरह से उत्तर प्रदेश की सियासत में उबाल और बवाल मचता हुआ नजर आता है, ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि देखा जाए तो जब से लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की सीटें कम हुई हैं और समाजवादी पार्टी का रुतबा, कद और इज्जत जो बढ़ी है, उससे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को खासा नुकसान देखने को मिला है। और ऐसे में उपचुनाव में भी उसका प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ सकता है। जिस तरह से योगी आदित्यनाथ बटोगे तो कटोगे के बयान को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टियों के निशाने पर आते हुए नजर आ रहे हैं और ऐसे में akhilesh yadav और समाजवादी पार्टी के तमाम दिग्गज चेहरे भी इस मामले को लेकर, इस बयान को लेकर योगी आदित्यनाथ और भारतीय जनता पार्टी पर सीधे तौर पर निशाना साधते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे में उत्तर प्रदेश में आगामी जो उपचुनाव होना है उसमें क्या कुछ यहां पर समीकरण बनते हुए नजर आएंगे? क्या वाकई भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से मैदान में उतर चुकी है और योगी आदित्यनाथ अब रैलियां और जनसभाएं करते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या उनके रैलियां और जनसभाएं करने से समाजवादी पार्टी को यहां पर झटका लगता हुआ नजर आएगा? क्या भारतीय जनता पार्टी अपना खोया हुआ वजूद वापस लौटाने के लिए जो प्रयास कर रही है उसमें कामयाब हो पाएगी? देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल आपको इस मुद्दे पर क्या कुछ लगता है, आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।